Welcome dear students, आपका अपने चैनल SombirGuruJi पर हार्दिक स्वागत है। और इसी के साथ आप सभी को दशहरे की भी बहुत बहुत बधाइयाँ भी। आप अपने दशहरे के त्यौहार को हंसी और उल्लास के साथ मनाएंगे। अब हम जो खुशी मना रहे हैं दशहरे की, उसके साथ साथ भी पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। देखो त्यौहार है, एंजॉय करना ज़रूरी होता है, लेकिन स्टडी करना भी तो ज़रूरी है, ठीक है। तो एंजॉय के साथ साथ, दशहरे की खुशियों के साथ साथ हम क्या करते हैं, पढ़ना भी नहीं भूलेंगे। तो आज हमारा दशहरा के त्यौहार के साथ साथ हमें पढ़ना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो आज स्टडी करते हैं। अभी तक हमने क्या क्या स्टडी किया कि जो हमने इमेज फॉर्म की डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे, कहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे रखे हमने, कहाँ पर कभी पोल और फोकस के बीच में, कभी फोकस और कभी किस चीज़ को, ऑब्जेक्ट को रखा। तो क्या हुआ, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हमारी इमेज प्रिपेयर हुई। वो सब हमने स्टडी की। आप सभी ने, आशा करता हूँ वो सब आप देख भी चुके होंगे। अगर वो आपने नहीं देखी है तो मैं ऊपर आई बटन पे लिंक प्रोवाइड करा देता हूँ, आप जाइए वहाँ पे क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़, आज दशहरा है, अच्छा काम कीजिए भाई कुछ, ठीक है। क्या कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक भी नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि हम ये अपना प्रोसेस ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे, हम आपका सिलेबस कंप्लीट कराएंगे, उसकी चिंता मत कीजिएगा, ठीक है। चाहे आपका स्कूल ओपन हो या ना हो, आप फिजिक्स का सिलेबस यहाँ पर कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, bell icon को भी साथ में प्रेस कर लीजिएगा। उसका रीज़न ये है कि अगर आप bell icon को प्रेस करते हैं तो आपको इंस्टेंटली नोटिफिकेशन मिल जाता है, ठीक है। और अगर किसी को मेरी आवाज़ में थोड़ी प्रॉब्लम लग रही हो तो उसका रीज़न ये हुई, आज थोड़ी तबीयत डाउन है, तो माइंड मत कीजिएगा, ठीक है। आशा करता हूँ नेक्स्ट वीडियो तक मैं भी थोड़ा अच्छे से ठीक हो जाऊँगा, ठीक है। इसी के साथ अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो भी हमने लास्ट में जो स्टडी किया, ठीक है, अब उससे आगे आता है कि सिर्फ ठीक है हमने वो स्टडी कर ली कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इमेज बनती है, लेकिन उनके फ़ायदे क्या होते हैं। अगर उनका कोई यूज ही ना हो तो हमें उनका क्या बनाने का फ़ायदा, कोई फ़ायदा नहीं। तो उसके क्या यूजेस होते हैं? यस, उनके यूजेस होते हैं। अब वो यूजेस क्या क्या है, हम सबसे पहले आपको यूजेस ही स्टडी कर रहे हैं अभी। तो जो फर्स्ट यूज आता है वो क्या है हमारा, Uses of concave mirror. हम ये सिर्फ यूज कर रहे हैं concave mirror के, ठीक है। फर्स्ट आता है concave mirror use as shaving mirror. Shaving mirror जो हम सेव करते हैं ना, ठीक है, सेविंग मिरर के लिए भी हम किसका यूज करते हैं, concave mirror का। अब आप कहोगे सर हमारे घरों में जो आपके पेरेंट्स हैं, सॉरी आपके पिताजी हैं या आपके दादाजी हैं, अगर वो सेव घर पे ही करते हैं तो वो तो प्लेन मिरर का यूज करते हैं। हाँ, हम बहुत सारे लोग प्लेन मिरर का भी यूज करते हैं, लेकिन हम उसकी जगह concave mirror का भी यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि concave mirror हमें क्या करता है, अगर हमने स्टडी किया था फर्स्ट केस कि अगर हम फोकस और पोल के बीच में अगर ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो क्या करते हैं, एक लार्ज इमेज हमें विजिबल होती है। तो सेम उसी फिनोमिना का यूज करके हम क्या करते हैं, इसका यूज करते हैं। यानी कि हमें जब हम concave mirror में देखते हैं तो जो हमारी अगर कोई हेयर रह भी जाता है तो वो भी विजिबल हो जाता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, आपको साफ-साफ दिखाई देता है। तो सेविंग के लिए हम किसका यूज करते हैं, concave mirror का। क्या नोट किया गया, concave mirror are used as shaving mirror to see, किस चीज की, सी देखने के लिए large image of the face. Face की हमें क्या दिखाई देती है, बड़ी इमेज दिखाई देती है। सेकेंड पॉइंट आता है हमारा, concave mirror are used by dentist. अब डेंटिस्ट कैसे यूज करते हैं, सेम प्रोसीजर तो वही है, वो भी क्या करते हैं, बड़ी इमेज ही देखते हैं। उनके पास क्या होता है, एक स्पून टाइप का होता है, ठीक है, उसके ऊपर क्या लगा होता है, एक छोटा सा मिरर लगा होता है। कैसा मिरर होता है वो, concave mirror होता है। उसको आपके माउथ के अंदर लेके जाते हैं और जहां पर भी कैविटी है या कोई और प्रॉब्लम्स है तो उसको चेक करने के लिए वो क्या करते हैं, उस मिरर के अंदर देखते हैं। मिरर के अंदर क्या होता है, उस चीज को बड़ा किया जाता है इमेज को, जिसके कारण वो डेंटिस्ट को साफ-साफ दिखाई देती है, ठीक है। The concave mirror is used by dentist, किसके द्वारा यूज की जाती है, dentist, to see the large image of the teeth of patient. Patient के दांतों को बड़ा देखने के लिए हम किसका यूज करते हैं, concave mirror का यूज करते हैं। थर्ड पॉइंट आता है, concave mirror are used as reflector. किसकी तरह यूज करते हैं, reflector in torch, vehicle headlight and search light. अब इसमें रिफ्लेक्टर की तरह कैसे यूज करते हैं, आपने टॉर्च देखी होगी, हेडलाइट चाहे आपकी बाइक की हो, कार्स की हो या किसी भी चीज की, ठीक है, हेडलाइट है जो हमारी, उनके अंदर आपने देखा होगा एक शाइनिंग सरफेस होती है अंदर की तरफ, वो कैसी होती है, शेप कनकेव की। अब उसका यूज क्यों करते हैं हम, उसका यूज इसलिए किया जाता है कि अगर आपने जैसा कि स्टडी किया था कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को कहां पर रख दें, फोकस के ऊपर, कहां पर रख देते हैं, फोकस के ऊपर रख देते हैं, तो लाइट क्या हो जाती है, पैरेलल हो जाती है। क्योंकि अगर फोकस से कोई लाइट आती है तो कहाँ जाती है, parallel to the principal axis. तो हम टॉर्च के अंदर जो हमारा बल्ब होता है, ठीक है, उसको हम कहां पर रख देते हैं, फोकस के ऊपर, और वहां से फिर जो पीछे हमने concave mirror बनाया हुआ है वो क्या करता है, उस लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है, किसके, parallel to the principal axis.
अब इन सब के कारण जब हम साइकिल हो या हमारे बाईसाइकिल हो या मोटरसाइकिल है, स्कूटर है, कार्स हैं, ट्रक हैं, बसेस हैं, उन सभी की हेडलाइटेड के अंदर हम इनका यूज करते हैं। या टॉर्च भी है हमारे पास, सर्च लाइट, इन सभी के अंदर इसका यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि उससे पैरेलल बीम तैयार होती है, किस चीज़ की? लाइट की, और वो क्या करती है? काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करती है। अदरवाइज क्या होता है, अगर आप लाइट सिंपली एक बल्ब लगाते हैं तो उसकी कुछ के बाद वो स्प्रेड आउट हो जाती है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, उसमें पैरेलल बीम तैयार करते हैं ताकि दूर तक का हम देख सके, डिस्टेंस ऑब्जेक्ट भी विजुलाइज हो सके। द थर्ड पॉइंट क्या था, concave mirror use as reflector. किसकी तरह यूज करते हैं? रिफ्लेक्टर बोलते हैं किसको? जो हेडलाइट के अंदर हमारा मिरर लगा होता है या शाइनिंग सरफेस होती है उसको रिफ्लेक्टर्स बोलते हैं। In torch, vehicles, headlight and search light to get powerful beam of light. किस चीज के लिए? पावरफुल बीम ऑफ लाइट के लिए हम इसका यूज करते हैं। तो ये थे हमारे थ्री यूजेज। हालांकि अभी थ्री यूजेज और भी हैं हमारे, और थ्री थ्री नहीं, इसके और भी बहुत सारे यूजेज हो सकते हैं। आपको अगर कोई ध्यान में आ रहा हो तो आप वो भी नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये थ्री नोट कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट थ्री नोट कराता हूँ। ये भी हमारे फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट क्या कहता है? Concave mirror are used as doctor head mirror. क्या करते हैं डॉक्टर अपने हेड पर यहाँ पर एक मिरर लगा लेते हैं। कैसा mirror? Concave mirror. To focus light. किस चीज के लिए? फोकस करने के लिए। किस चीज को? लाइट को। कमिंग फ्रॉम लैंप, जो कहां से आ रही है? किसी एक लैंप से आ रही है। कहां पर फोकस करेंगे? On the body और पार्ट ऑफ पेशेंट। कहां पर? बॉडी के जो पार्ट है, किसके? पेशेंट के। अब हो सकता है डॉक्टर ऑपरेशन कर रहे हो या किसी की आई को चेक कर रहे हो या ईयर को चेक करते हैं, ठीक है। तो उसके ऊपर फोकस करने के लिए, विजुलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, डॉक्टर्स यूज करते हैं हेड मिरर का। To be examine by the doctor, जो किसके द्वारा देखे जा रहे हैं? डॉक्टर के द्वारा। कौन? पेशेंट्स, ठीक है। तो कौन यूज करता है? डॉक्टर्स भी concave mirror का यूज करते हैं। फिफ्थ पॉइंट आता है concave dishes are used in TV dish antenna. जैसे जितनी भी आपने डिश छतरी या हमारी या जो डिश देखे, एंटीना देखे हैं, चाहे वो डी टू एच हो, वीडियोकॉन हो या टाटा स्काई है या सिर्फ डी टू एच है या जो भी है हमारी, ठीक है, उन सभी के अंदर आपने देखा होगा बाहर हमारी छत के ऊपर एक एंटीना लगता है राउंड शेप का। कन कैसा होता है? कनकेव होता है। अब वो क्या करता है? Concave dish are use to TV dish antenna. किसके अंदर यूज किया जाता है? टीवी डिश एंटीना के अंदर यूज करते हैं। किस चीज के लिए? टू रिसीव टीवी सिग्नल। किस चीज को प्राप्त करने के लिए? जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है हमारा, या सैटेलाइट बोल लो आप, जो हमारा सैटेलाइट है वो जो सिग्नल भेज रहा है किस चीज के? टीवी के सिग्नल, उनको रिसीव कौन करता है?
वो एंटीना, एंड तब हमारा क्या करता है, टीवी चल पाता है, ठीक है। तो उस चीज़ को रिसीव करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, कनकेव डिश का यूज करते हैं। सिक्स पॉइंट आता है, large concave mirror are used in the field of solar energy to focus sun rays for heating solar furnace. अगर हमारे पास एक बड़ी सी सोलर फर्नेस है, फर्नेस क्या करते हैं, हीट करती है, किसी ऑब्जेक्ट को, किसी चीज़ को मेल्ट करना है, जैसे आपको आयरन को मेल्ट करना तो हम उसको किस में डाल देते हैं, फर्नेस, भट्टी, भट्टी भी बोलते हैं इसको, किसके अंदर डाल देते हैं, भट्टी के अंदर डाल देते हैं। अब ये सोलर फर्नेस कैसी है, क्या करते हैं कि सन से जो लाइट आती है हमारी, हमने एक बड़ा सा concave mirror लिया, उसकी लाइट को कहाँ पर फोकस कर दिया, फर्नेस के ऊपर। किसके ऊपर, फर्नेस के ऊपर। तो सारी हीट जो भी आएगी वो कहाँ जाएगी, फर्नेस के ऊपर। तो फर्नेस क्या हो जाएगी, हीट हो जाएगी, और उसके अंदर जो हमारा मेटल है या जो भी है वो क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमारे कुछ यूजेस थे। ये मैंने आपको सिक्स यूजेस कराए हैं। हालांकि आप अपनी तरफ से भी एक्स्ट्रा ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकते, ठीक है। आपको अगर कोई और ध्यान में आते हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, अगर कोई आपसे यूजेस पूछता है तो आप ये नोट कर लीजिए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है sign convention for spherical mirror, ठीक है। अब ये क्या होता है हम अभी स्टडी करेंगे, आप ये नोट कर लीजिए पहले। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है sign convention for spherical mirror. अब इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग ये है भाई कि हम जो भी डिस्टेंस मेजर करते हैं किसके अंदर, कि concave mirror से ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है या नीचे है, concave mirror के लेफ्ट में है या राइट में, या फ्रंट में है या बैक में है, ठीक है। और इमेज हमारी कहाँ बन रही है, इनसाइड बन रही है या उसके सामने बन रही है। तो इनके अकॉर्डिंग हमें क्या करना पड़ता है, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मेजर करना है या उसकी हाइट करनी है, तो वो पॉजिटिव कब लेते हैं, नेगेटिव कब लेते हैं, उन सब के बारे में हमें इसके अंदर स्टडी करना है। और ये चीज़ें हमारी कहाँ पर यूज होती हैं, जब हम कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं या हमें कोई कैलकुलेशन करनी हो कि भाई इसकी इमेज कैसी बनेगी, कितनी लंबी बनेगी, तो उस टाइम पे हम इनका यूजेज करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर हमारे मोस्टली थ्री रूल्स हैं, वैसे फाइव भी बना सकते हो क्योंकि आप एक को ही दो हिस्सों में पार्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पे कंबाइन किया हुआ है तो थ्री ही रूल्स हैं आपके लिए। फर्स्ट क्या है, all the distance are measure from the pole of the mirror as origin, कि जितने भी डिस्टेंसेज हैं हमारे, चाहे वो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मेजर करना है हमें या इमेज का, हाइट की बात नहीं कर रहे हैं हम ऑब्जेक्ट की या इमेज की, नहीं, हमें जो भी डिस्टेंसेज है यानी कि जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है या इमेज का डिस्टेंस है, वो सभी डिस्टेंसेज कहाँ से मेजर किए जाएंगे, पोल से मेजर किए जाएंगे। किसका पोल, concave mirror का। एग्जाम्पल के रूप में हम ये लेते हैं कि हमारे पास क्या है, concave mirror है। क्या है, concave mirror.
तो यहाँ पर हमारा क्या बनता है, पोल। तो ये क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस। ये क्या है अभी आपका प्रिंसिपल एक्सिस है। क्या है, principal axis, P A principal axis, ठीक है। यहाँ पर हमारा क्या होगा, फोकस, और यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो इस प्रकार से हमारा कहाँ से मेजर करते हैं हम, पोल से करते हैं। यानी कि जो इनिशियल पॉइंट है आपका वो कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम, यहाँ से। यानी कि अगर हमें फोकल ये लेंथ यहाँ फाइंड आउट करनी है तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे 0 1 2 3 सेंटीमीटर जो भी आपका आता है तो वो एफ तक, ठीक है, ठीक है। और इधर स्टार्ट करते हैं तो भी यहीं से स्टार्ट करेंगे। तो all distance are measure from the poles. कहाँ से स्टार्ट करते हैं हम, पोल से स्टार्ट करते हैं। सेकंड रूल क्या कहता है, the distance measured in same direction of incident light ray light are taken as positive. Second क्या कहता है रूल हमारा कि अगर हमारे पास एक ये ऑब्जेक्ट है, इससे अगर कोई लाइट जा रही है, इंसिडेंट लाइट बोलते हैं हम उसको, तो ये अगर हम इस प्रकार से गए, ये क्या हमारी इंसिडेंट लाइट है, ठीक है। इसकी डायरेक्शन क्या है, ये ऐसे फ्लो कर रही है। अगर हम इसकी डायरेक्शन के अंदर ही कोई डिस्टेंस मेजर करते हैं तो टेकन एज पॉजिटिव। तो क्या कहता है, distance measured in the same direction of incident light are taken as positive. तो क्या लेंगे हम, पॉजिटिव लेंगे। और अगर अपोजिट जाएंगे तो सर, तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में थर्ड पॉइंट यहीं से बनता है हमारा। आप यही सारी लाइनें दोबारा लिखोगे और फिर ये लाइन लिखनी पड़ती है हमें, इसलिए मैंने दोनों को कंबाइन किया हुआ है। And against the direction of take negative, किसकी डायरेक्शन के अगेंस्ट कह रहे हैं हम बात यहाँ पे, इंसिडेंट रे, यानी जो इंसिडेंट लाइट आ रही है हमारी, अगर हम उसके अगेंस्ट जा रहे हैं, यानी कि वो ऐसे आ रही है और हम ऐसे जा रहे हैं, तो हम कैसा लेते हैं, नेगेटिव साइन लेते हैं। समझते हैं एक। अब जैसे अगर हमारा ये ऑब्जेक्ट है, क्या है ये ऑब्जेक्ट है, अगर हम ये मान लेते हैं ये डिस्टेंस एक्स है, क्या है एक्स, और हमारी यहाँ पर इमेज बन रही है, concave mirror में यहाँ बनेगी या नहीं बनेगी, कहाँ बनेगी वो नहीं है, मैं जस्ट एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए। अगर यहाँ पर हमारी इमेज बन रही है तो ये डिस्टेंस मान लेते हैं हम y। ये कोई रूल के अकॉर्डिंग इमेज नहीं बनाई गई है, ये जस्ट वैसे ही बनाई गई है, ठीक है। कहीं कोई सा एक कहे सर ये आया पे कैसे बन गई, नहीं, ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, ठीक है। अब जैसा कि हमने फर्स्ट कहा कि अगर हम इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में चलते हैं तो टेकन एज पॉजिटिव, अदरवाइज हम क्या लेते हैं, नेगेटिव लेते हैं। और सारे डिस्टेंसेज हम कहाँ से मेजर करते हैं, पोल से। तो हमें अगर कोई कहे कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बताओ, तो यहाँ से हम मेजर करना स्टार्ट करेंगे। आप कहोगे सर ये तो एक्स है, ठीक बात है भाई, एक्स है ये हमारा, एक्स है तो ये हम एक्स लिखेंगे, नहीं, इसको हम क्या लेंगे, माइनस एक्स लेंगे। क्यों लेंगे माइनस एक्स, क्योंकि अगर हमारी ये इंसिडेंट रे की डायरेक्शन कहाँ थी, ये ऐसे थी, और हम मेजर करते हुए कैसे आ रहे हैं, ऐसे, पोल से मेजर स्टार्ट करना स्टार्ट किया हमने और यहाँ तक आए हम ऑब्जेक्ट तक, तो डायरेक्शन ये हुई ना हमारी। और इंसिडेंट रे कैसे जा रही थी, उस तरफ जा रही थी, किसकी तरफ, मिरर की तरफ। तो हम क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में आए। When against the direction take a negative, तो हम क्या लेते हैं, नेगेटिव लेते हैं। तो ये माइनस एक्स होगी इसकी वैल्यू, क्या होगी, माइनस एक्स। अब सेम अगर हमें इमेज की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम क्या कर रहे हैं, इंसिडेंट रे भी इसी डायरेक्शन में जा रही है। अब आप कहोगे सर इंसिडेंट रे तो यहाँ के बाद रिफ्लेक्ट हो जाती है, बिल्कुल रिफ्लेक्ट हो जाती है, लेकिन उसकी डायरेक्शन जो आ रही थी वो तो पहले यही थी ना, तो सेम ही रहती है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमें बस ये देखना है कि वो इधर से इधर जा रही थी बस। तो ऑब्जेक्ट से किसकी तरफ आ रही थी, मिरर की तरफ, हम भी ऐसे ही जा रहे हैं, तो इंसिडेंट रे की डायरेक्शन भी यही और हमारा डिस्टेंस जो मेजर होगा वो भी यही। क्यों, पोल से मेजर स्टार्ट करना और कहाँ तक जाना है, इमेज तक, तो क्या आ जाएगा वाई। तो जो डिस्टेंस है इमेज का वो क्या होगा हमारा वाई, और ऑब्जेक्ट का क्या हो जाएगा माइनस एक्स। इस प्रकार से ये हमारा सेकंड और थर्ड रूल है जो क्या कहता है, फर्स्ट रूल क्या कहता है, all distance are measure from the poles, कहाँ से मेजर किए जाते हैं, पोल से किए जाते हैं। और जो डिस्टेंस है अगर हम इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में चलते हैं तो taken as positive, opposite direction में चलते हैं किसके, इंसिडेंट रे के, तो taken as negative value. I think ये आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा। Third point, distance measured upward to the principal axis, यानी कि अब ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ये, ये क्या था हमारा ऑब्जेक्ट, अब इसकी कुछ ना कुछ हाइट भी होगी, तो हम क्या मान लेते हैं इसकी हाइट है भाई एच वन, और ये हमारे पास क्या बनी है कि इमेज बनी थी यहाँ पर, ये क्या है एच टू। अब यहीं पर अगर हम इमेज मानेंगे, मैं इसको साफ कर देता हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए इनकी हमें अब कोई, हम इसको पूरे को ही साफ करके दोबारा से बना लेते हैं डायग्राम को, ठीक है। अब हमारे पास ये वही concave mirror है, सेम वही, ये क्या हमारा पोल, ये क्या है प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पर था, यहाँ पर, ये इस प्रकार से, तो ये इसकी हाइट है हमारी, ये जो हाइट है वो क्या है एच वन है। इसकी इमेज आप कहीं भी बना लो, जस्ट एक एग्जांपल के रूप में ले रहे हैं हम। तो ये हमारी इमेज है, तो इसकी जो हाइट है वो क्या है एच टू है, क्या है एच टू। एच वन क्या है हमारी हाइट ऑफ, एच वन क्या है अभी height of object, H two क्या है हाइट ऑफ इमेज।
एच वन क्या थी? Height of object, and H two क्या थी? हाइट ऑफ इमेज। अब इसके अंदर हमें फोर्थ रूल क्या, थर्ड रूल क्या कहता है? Distance measure upward the principal axis. अगर कोई भी ऑब्जेक्ट हमारा प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है, ठीक है, अब ऑब्जेक्ट है हमारा, मान लो अगर ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है और ये हम ऑब्जेक्ट रख रहे हैं तो ये प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है, तो आर टेकन एज पॉजिटिव। कैसा लेंगे हम उसको? पॉजिटिव लेंगे। इन परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होता है, यानी कि ये इस प्रकार से जो खड़ा हुआ है उसकी बात कर रहे हैं हम। तो जो एच वन है वो कैसा लेंगे? पॉजिटिव। एच वन की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी? Positive. And downward take negative. और अगर प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे की तरफ है तो जैसे कि ये इमेज है हमारी, तो इसको क्या लेंगे? Minus H two. क्या लेंगे? Minus H two. इसका मतलब क्या है कि भाई अगर हमारा कोई प्रिंसिपल एक्सिस से कोई ऑब्जेक्ट ऊपर रखते हैं हम तो वो लेंगे पॉजिटिव, और अगर नीचे रखते हैं तो कैसा लेंगे? नेगेटिव। चाहे वो ऑब्जेक्ट हो या इमेज हो, जो भी प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर की तरफ हाइट होती है हमारी वो टेकन एज पॉजिटिव, और जो नीचे की तरफ है वो कैसे लेते हैं हम? नेगेटिव लेते हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे SignConventionForSphericalMirrors. इसी के बेस पे आप किसी की भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं कि भाई वो प्लस में आएगी या माइनस में आएगी। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है, आप अगर ये नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। Mirror Formula, नेक्स्ट जो टॉपिक है भैया हमारा वो क्या है? Mirror Formula. अब Mirror Formula है क्या? ये क्या करता है? फोकल लेंथ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहाँ से? पोल से, जो हमारा डिस्टेंस होता है ऑब्जेक्ट का, और इमेज का डिस्टेंस, इन तीनों के बीच में हमें एक रिलेशनशिप प्रोवाइड कराता है और इसको हम क्या बोलते हैं? Mirror Formula कहते हैं। A formula which give the relationship between image distance, जिसको हम डिनोट करते हैं वी से। इमेज का जो डिस्टेंस है हमारा वो किससे डिनोट किया जाता है? वी से। Object distance and denoted by the U, and focal length F denoted by F of a spherical mirror is known as the mirror formula. इसी को हम क्या कहते हैं? Mirror Formula कहते हैं। तो अब ये होता क्या है कि वन डिवाइडेड बाय में इमेज डिस्टेंस, यानी कि इमेज डिस्टेंस को हमने किससे डिनोट किया? वी से, तो हम वन बाई में वी भी नोट कर सकते हैं यहाँ पर, प्लस वन बाई में ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को किससे डिनोट किया जाता है? यू से, तो यू लिख दिया अभी हमने वन बाई यू इक्वल है हमारा वन बाई में फोकल लेंथ, तो वन बाई एफ। तो आप ये लिख लीजिए या ये लिखिए। लेकिन अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन आ रही होगी, सर ये तो हमने अभी साइन कन्वेंशन में स्टडी किया था कि माइनस भी होता है प्लस भी होता है? यस होता है। तो जो हम यहाँ पर साइन यूज किए जाते हैं वो साइन यूज करते हैं हम अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन। ये सिंपल एक फार्मूला आपको यहाँ पर अगर इसकी वैल्यू पॉजिटिव है नेगेटिव है जैसी भी है हमें वो पुटअप करनी पड़ती है अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन फार्मूला के, ठीक है। यानी कि अगर आपकी इमेज नेगेटिव वैल्यू में है तो नेगेटिव पुटअप कीजिए, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव पुटअप कीजिए, फोकल लेंथ पॉजिटिव है नेगेटिव जैसी भी है आपको वो पुटअप करनी पड़ती है। लेकिन यहाँ पर हमारे नेगेटिव और पॉजिटिव के साइंस गिवन नहीं है, ये सिर्फ क्या है आपको एक फॉर्मूला दिया गया है। जो साइन मिलेंगे हमें पॉजिटिव नेगेटिव किसके अकॉर्डिंग मिलेंगे, साइन कन्वेंशन। हाँ, ये प्लस का साइन एज इट इज इसके अंदर रहता है। यहाँ पर अगर आप ये माइनस का ही हो जाएगा तो ये किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा और प्लस का है तो प्लस का ही रहेगा, ठीक है। तो ये इस प्रकार से भी हम स्टडी करते हैं। ये क्या हमारा Mirror Formula, आप नोट कर लीजिए। Linear Magnification और प्रोड्यूस बाय मिरर, ठीक है। Linear Magnification क्या होता है, जैसा कि इसका आपके नाम से ही पता चल रहा है कि मैग्निफिकेशन होना यानी किसी छोटी चीज को हमें क्या दिखाना, बड़ा दिखाना, ठीक है। तो उसी को क्या बोलते हैं, मैग्निफिकेशन बोलते हैं। द अब ये क्या कहता है, the ratio of the height of image, किसकी रेशियो है, इमेज की जो हमारी हाइट है जो हमने अभी मानी थी ना एच टू, सेम वही image to the height of object, यानी कि इमेज की हाइट हमारी कितनी ज्यादा बड़ी किसकी कंपैरिजन में, ऑब्जेक्ट की कंपैरिजन में, is known as linear magnification. इसी को हम क्या कहते हैं, Linear Magnification कहते हैं। And it is noted by the letter small m, किसके द्वारा डिनोट किया जाता है, एम के द्वारा डिनोट किया जाता है। तो हमने एम लिखा यानी कि लीनियर, एम क्या है यहाँ पर, Linear Magnification, किसके इक्वल हमारा एच टू बाई में एच वन। अब एच टू क्या है यहाँ पर, एच टू है हमारा हाइट ऑफ इमेज, इसको क्या कहते हैं, एच टू, क्या कहते हैं, height of image, and height of object that is H one. ये हमने अभी जो स्टडी किया था साइन कन्वेंशन उसके अंदर भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो एच टू बाई में एच वन यानी कि हाइट ऑफ इमेज, या हम ये लिख सकते हैं हाइट ऑफ इमेज बाई में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, किसके इक्वल होगा, Linear Magnification के इक्वल होता है हमारा। ये हमारा एक फार्मूला तैयार हो गया। अब इसके अकॉर्डिंग कई बार क्या होता है, न्यूमेरिकल्स के अंदर आपको मैग्निफिकेशन दिया जाता है और एक ऑब्जेक्ट की हाइट बता दी जाती है, ठीक है। तो आपको सेकंड की आप फाइंड आउट कर सकते हैं उसकी हेल्प से, ठीक है। क्यों, आपके पास Linear Magnification है, एच टू की वैल्यू है, तो आप सेकंड थर्ड वाले की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक। अब Linear Magnification को एक तरह से और भी डिफाइन किया गया है अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस के, किसके, डिस्टेंस के। अब वो क्या कहता है कि the linear magnification produced by a mirror किसके द्वारा जो प्रोड्यूस की जाती है मिरर के द्वारा, वो इक्वल होती है किसके, रेशियो ऑफ इमेज डिस्टेंस, यानी कि पोल से इमेज कितनी दूरी पर है वो distance to the object distance, यानी कि v बाई में u, यानी कि क्या है हमारा image distance, image distance by में ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। क्या कहता है, equal to the ratio of image distance to the object distance with a minus sign. हाँ, ये बात याद रखना, माइनस साइन जो है हमारा वो काफी कंपलसरी है आपके लिए। जो ये, जो ये माइनस साइन है ये हमारा इन इमेज के डिस्टेंसेस के कारण नहीं आया है, ये फार्मूले के अंदर है हमारा। कहीं कोई बच्चा सोचे कि सर हमने v और u की वैल्यू अब तो पॉजिटिव ही रखनी है क्योंकि आपने माइनस का साइन पहले ही लगा दिया। नहीं, v की वैल्यू अगर आपकी नेगेटिव हो तो वो नेगेटिव पुटअप कीजिए, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव पुटअप कीजिए। ये नेगेटिव साइन फॉर फार्मूले के लिए है, ठीक है। इसका उन वैल्यूज के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं है। वो माइनस की तो आप माइनस पुटअप कीजिए, प्लस की है तो प्लस पुटअप कीजिए। किसके अकॉर्डिंग, साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसी के साथ वही ये जो हमारा लास्ट टॉपिक था किससे रिलेटेड, concave mirror से रिलेटेड। इसके बाद जो हमारा स्टार्ट होगा वो है हमारा कन्वेक्स मिरर। अगर आप इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करवाना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो, ठीक है। और अगर आप इंटरेस्टेड नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो अगर एक या दो बच्चा अगर कमेंट्स करता है तो वही देखो उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई जा सकती, ठीक है। तो आप जितने ज़्यादा कमेंट करेंगे तो ही वीडियो बनाने की मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर। हालांकि मेरी आजकल तबीयत थोड़ी ख़राब है, लेकिन फिर भी आई विल ट्राई, ठीक है। अगर आप इसके न्यूमेरिकल्स देखना चाहते हैं कि ये किस प्रकार से सॉल्व होते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए। अगर आपके ज़्यादा कमेंट्स आएंगे तो मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, ठीक है, राइट। और अदरवाइज फिर हम क्या करेंगे, अगर आपके कमेंट्स आप नहीं करते हैं, आप वीडियो की नहीं कहते हैं, तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट कन्वेक्स मिरर को कंटिन्यू करेंगे इन नेक्स्ट वीडियो के साथ। इसी के साथ फिर से आपको कहता हूँ हैप्पी दशहरा, अच्छे से दशहरा बनाइए अपना और फेस्टिवल को एंजॉय कीजिएगा, लेकिन साथ में स्टडी भी ज़रूर कीजिएगा। फिर इसी के साथ मुझे विदा दीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिएगा। वैसे भी आज दशहरा है तो आप अच्छे अच्छे शेयर कर सकते हैं इसको, क्योंकि खुशियाँ बांटने से ही बढ़ती हैं, ठीक है। तो इसीलिए वीडियो को भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.